आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में। कैसे हैं आप? मैं तो ठीक हूँ और आशा करती हूँ आप सब लोग भी ठीक होंगे। आज का जो डिज़ाइन है कुछ अलग सा है, बिल्कुल यूनिक सा है। और इस डिज़ाइन को बनाने के लिए ये देखिएगा, मैंने इस तरह के कलर कॉम्बिनेशन लिए हैं। थोड़ी सी लाइट का हुआ है, ये मेरा पीच कलर है जो गाजरी होता है, ये वाइट कलर है, ये गाजरी का ही डार्क कलर है तो हल्का ब्राउनिश में। ठीक है, चलिए चलते हैं अपने डिजाइन की तरफ। ये देखिएगा यहाँ पे व्हाइट कलर से मैंने बॉर्डर बना लिया है। बॉर्डर के बाद इसमें एक सीधी सीधी रो बना के कंप्लीट करी है, क्योंकि इसमें उल्टी साइड से ही मैं अपना सेकंड कलर लगाऊंगी। चलिएगा सेकंड कलर लगाते हैं। ये सेकंड कलर मैंने इसमें लगा लिया है और उल्टी साइड है, उल्टी साइड ही पूरी है मेरी, उल्टी उल्टी ही जाएगी सेकंड कलर से। ये देखिएगा, चलिएगा पूरी रो बना लेते हैं ये उल्टी उल्टी सेकंड कलर से। अब यहाँ ध्यान से देखिएगा, ये सेकंड रो है डिजाइन की। पहला फंदा हम सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ लेके आएंगे, इसमें दो फंदे यहाँ पे ऐसे सीधे बनाएंगे इस तरीके से, एक फंदा और बनाएंगे। जो ये थर्ड वाला फंदा है इसको हम इनके ऊपर से ऐसे उतार देंगे। आगे फिर धागा अपनी तरफ लेके आएंगे, एक दो और ये तीन, तीन फंदे सीधे बनाए। जो ये पहले वाला फंदा है इसके ऊपर से हम ऐसे गिरा देंगे, ये इस तरीके से। धागा अपनी तरफ, फिर से हम तीन फंदे बनाएंगे सीधे, एक दो और ये तीन। फर्स्ट वाले को इनके ऊपर से हम गिरा देंगे। ये देखिएगा यहाँ इस तरीके से धागा अपनी तरफ। बहुत सुंदर, बहुत बिल्कुल एकदम डिफरेंट सा ये डिजाइन बनता है, बहुत सुंदर है। ये देखिएगा इस तरीके से। आप चाहे दो कलर में बनाना, चाहे तीन में बनाना। मैंने इसको तीन में बनाया है, लेकिन आपको दो में ही बना के दिखाऊंगी। ये देखिएगा, इन्हीं तीन फंदों को बार बार रिपीट करेंगे और पूरी रो भी बना के अपनी कंप्लीट करेंगे, ये इस तरीके से। अब ये देखिएगा, ये इसकी फिर से उल्टी साइड आ गई। उल्टी साइड भी हम वाइट कलर से करेंगे, एक कलर से दो ही नहीं, सॉरी एक दो ही लाइन बनाएंगे एक कलर से। पूरी रो हमारी वाइट कलर से ये बिल्कुल उल्टी उल्टी बनेगी। आप इसको multi colour में भी बना सकते हैं, दो कलर में भी बना सकते हैं। मैंने तीन में बनाया है और जो बन के बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगा है। चलिएगा बना लेते हैं पूरी रो इसी तरह से। अब यहाँ पे देखिए हमें थोड़ा सा चेंज करना होगा। पहले हमने एक फंदा सीधा बनाया था, इस बार हमें तीन बनाने हैं, एक दो और ये तीन। तीन फंदे सीधे बनाए, धागा अपनी तरफ लेके आएंगे। यहाँ पे हमें एक दो और ये तीन, और इसके ऊपर से यहाँ पे हम गिरा देंगे। ये इस तरीके से धागा फिर से अपनी तरफ लेके आएंगे, एक, दो और ये तीन, फिर से इसके ऊपर से गिरा देंगे ये इस तरीके से। सॉरी, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे सीधे। बहुत इजी सा डिजाइन है, अगर आप बिगिनर्स हैं तो बहुत आराम से इसको बना सकते हैं। ये तो लेडीज कार्डिगन में, जेंट्स स्वेटर में, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में हम डालेंगे तो बहुत खूबसूरत लगता है। यहाँ तक कि न्यू बॉर्न बेबी के स्वेटर में भी बहुत खूबसूरत लगता है, क्योंकि उनके लिए तो हमें कलरफुल स्वेटर बनाना बहुत सुंदर लगते हैं ना। एक बार आप ज़रूर ट्राई करना। ये देखिएगा, धागा अपनी तरफ, तीन फंदे फिर से सीधे, इस तरीके से करते हुए पूरी रो भी अपनी कंप्लीट करेंगे। ये यहाँ पे लास्ट में हमारे दो फंदे बिल्कुल सीधे आएंगे इस तरीके से। अब इसमें मैंने यहाँ पे थर्ड कलर लगाया है, आप चाहे तो दो कलर में बनाओगे तो ये वाला रिपीट करना। मैं इसमें यहाँ पे ये थर्ड वाला कलर लगाऊंगी, थर्ड वाली कलर से मैं ये पूरी रो उल्टी उल्टी बना के भी कंप्लीट कर लूँगी। चलिएगा कर लेते हैं और फिर आपको फाइनल लुक भी दिखा देते हैं। ये इस तरीके से पूरी रो उल्टी उल्टी, सिर्फ चार ही रो का डिजाइन है, आप कलर इसमें कितने भी लगा सकते हैं। ये देखिएगा इस तरीके से। अब हमें यहाँ पे सेम डिजाइन बनाना है और ये इसका फाइनल लुक इस तरह का
इस तरीके से आएगा। अगर आपको ये मेरा डिज़ाइन पसंद आया हो या आपको मेरे बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.